जैसा कि हम सभी को पता है कि सुबा का नास्ता हमारे लिए सबसे जरूरी मारा जाता है क्योंकि ये जरूरी मील होता है सुबा की शुरुआत के लिए और सुबह उचने की बाद सभी एक पॉस्ती शुरुआ चाहते हैं इसके लिए सबसे पहले लोग चाह पीते हैं जिसे वो फ्रेस महसूस कर सके हेल्थी और सौधिस्ट ब्रेकफास्ट हमारी बॉड़ी को दिन फर के लिए उच्चा से भड़ देते हैं अगर बात करें हेल्थ एक्सपर्ट की तो वो भी यही कहते हैं कि हमें कभी भी सुबह का नास्ता स्किप नहीं करना चाहिए लेकिन आज की भागद और भरी जिंदगी में लोगों के पास खाने का सबय नहीं है सब चलते चलते ही आधे काम निपटाते हैं सुबह का नास्ता अक्सर छूट जाता है बनाने की तो बात ही दूर है लोग सुबह के नास्ते में भी पैकेज्ड फूट्स काप फरपूर इस्तिमाल कर रहे हैं आपको बताते हैं कि हेल्दी ब्रेकफास्ट हमें अपने दिन की सही शुरुआत करने के लिए एनरजी और पूस्ता तो परदान करता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि हम जाने अन जाने में नास्ते में कुछ ऐसी अनहली चीज़े खा रहे हैं जो हमारे शरीर को किसी न किसी तरह से नुकसान पहुचा रही है तो तल ये जानते हैं कौन से फूर्स आपको दिन की शुरुआत में बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए सबसे पहले हम बात करेंगे चाय की लगबग हर भारतिय की दिन के शुरुआत चाय से होती है लेकिन सुबा खाली पेट चाय सेहत के लिए खानी कारक हो सकती है सुबा चाय पीने की ये आदत लोगों को असहज मसूस करा सकती है हलाकि आप चाहे तो सुबह के चाय के साथ कुछ स्नैक्स भी खा सकते हैं लेकिन खाली पेट सुबह चाय बिल्कुल न पिये इसे सेहत को कई नुकसान हो सकते हैं ताथ ये बलड शुगर को भी बढ़ा सकता है इसके लवा अगर आप सुबह के नास्ते में पैंकेक खा रहे है बहुत से लोग सुबह नास्ते में इसे खाना पसंद करते हैं इसे आपके एनर्जी कम हो सकती है इसलिए नास्ता के लिए अच्छा विकल्प नहीं है साथी आपको बता दे कि सीरिल्स भी नास्ते के लिए सही आपसन नहीं है अलाकि बहुत से लोग इसे सुबह अपने ना इसन नास्ते में खाने से बचना चाहिए शफेद या वाइड बिड्ट मैदे से बने होते हैं जो आपके लिए नास्ते का एक हेल्थी आप्षिन नहीं है इस जिप्स और आप क्या कहना चाहेंगे हमें कॉमेस करके बताईए ऐसी यह अग्या तिप्स के लिए आप देखते र